नमस्ते दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे channel cook with Suman Rathore पे। आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ ये एकदम गर्मा गर्म और बहुत ही डिलीशियस मूली के पराठों की रेसिपी। और आप खुद देख सकते हैं एकदम गोल मटोल और फूले फूले पराठे बने हैं, ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं। और इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि ये टेस्टी होने के साथ साथ सुपर हेल्दी होते हैं। आप इन्हें सुबह नाश्ते में खाएं या बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मैं गारंटी से कह रही हूँ आपको बहुत पसंद आएंगे। तो चलिए देख लेते हैं इन्हें कैसे बनाते हैं। muli ke paraathe बनाने के लिए मैंने यहाँ पर इस प्लेट में ये चार Mooli ली है, मीडियम साइज़ की Mooli है और इसका जो ऊपर का छिलका होता है इसे मैंने निकाल दिया है। पहले इन्हें अच्छे से धो लिया था, उसके बाद इनका छिलका निकाल लिया है। ग्राम से देखें तो ये पूरी 300 ग्राम मूलियाँ ली हैं मैंने। अब इन्हें हम कद्दूकस करेंगे, तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ये कद्दूकस ले लिया है। तो आपको क्या करना है, जो ये मोटे वाले छेद होते हैं इस साइड से कद्दूकस नहीं करना है, ये जो मीडियम साइज़ वाले छेद हैं इनसे हम इन्हें कद्दूकस करेंगे। तो एक एक करके आप ये जो सारी मूलियाँ हैं इन्हें कद्दूकस कर लें इस तरीके से, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ। तो इन्हें मैं यहाँ पर कद्दूकस कर लेती हूँ। तो देखिए मैंने चारों मूलियों को यहाँ पर कद्दूकस कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर ढेर सारा पानी है तो उस पानी को निकालना बहुत ज़रूरी है। अगर पानी नहीं निकालेंगे तो बिल्कुल भी अच्छे पराठे नहीं बनेंगे। तो हम क्या करेंगे, एक कपड़ा लेंगे, इस तरह का मैंने एक कॉटन का कपड़ा लिया है। तो कोई भी किचन टॉवल आप ले लें, उसके अंदर हम क्या करेंगे, ये सारी जो Mooli है इसको इस कपड़े के ऊपर रख लेंगे इस तरीके से। तो सारी Mooli मैंने इस पर डाल ली है। अब आपको इस कपड़े को एक जगह इकट्ठा कर लेना है इस तरीके से। इसके चारों कॉर्नर्स जो हैं उसे पकड़ करके कपड़े को इकट्ठा करेंगे और इसके नीचे एक बर्तन रख लेंगे कोई भी। तो इस तरह का मैंने एक प्याला रख लिया है। इसके अंदर हम इसको निचोड़ेंगे। तो इस तरह से गोल घुमाते हुए अच्छे से दबाते हुए आपको इसे निचोड़ना है। और आप खुद देख सकते हैं कितना सारा पानी होता है Mooli के अंदर। अगर आप डायरेक्ट ही पराठे बनाने की कोशिश करेंगे बिना इसे निचोड़े तो बिल्कुल अच्छे पराठे नहीं बनेंगे, एकदम चिपचिपा हो जाएगा आपका पराठे का जो डो है। तो देखिए इसे मैंने अच्छे से निचोड़ लिया है, सारा पानी निकाल लिया है। अब जो ये बोल के अंदर पानी है इसे आपको फेंकना नहीं है, बहुत ही हेल्दी पानी होता है, इसे आप आटा गूंथने में इस्तेमाल कर सकते हैं। वही वाली प्लेट ले ली है, इसके अंदर ये जो कद्दूकस करी हुई Mooli है जिसे हमने निचोड़ लिया है ये डाल लें आप इसके अंदर। अब मैं आपको इसे दिखाती हूँ। ये देखिए आप, जब इसे हाथ लगा रही हूँ एकदम सूख चुकी है ये, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है, एकदम ड्राई हो गई है। तो बिल्कुल इसी तरीके से भी आपको Mooli बनानी है, यानी कि Mooli का पानी निकाल लेना है तभी इसको इस्तेमाल करना है। अब मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई में टू टेबल स्पून हम ऑयल डाल लेंगे और इसे गर्म होने देंगे। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तब हम इसके अंदर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ लहसुन डाल देंगे। तो ये सारा लहसुन डाल दें आप इसमें। लगभग सात से आठ कलियां ली थी मैंने लहसुन की।
अब हम इसके अंदर डालेंगे हरी मिर्च। तो दो बारीक कटी हुई मैं हरी मिर्च डाल रही हूँ इसके अंदर, ये भी डाल दें। और लहसुन और हरी मिर्च को हम हम लगातार चलाते हुए लो मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा पका लेंगे। ज़्यादा नहीं पकाना है, हल्का सा कलर चेंज हो जाए इतना आप इसे पका लें। आप चाहें तो इस टाइम पे थोड़ी कटी हुई अदरक भी डाल सकते हैं इसके अंदर, बिल्कुल बारीक काट करके, पर मुझे पर्सनली पराठे में अदरक नहीं पसंद, इसलिए मैंने नहीं डाली। तो अब देख सकते हैं थोड़ा सा कलर चेंज हो गया है। लगभग 30-40 सेकंड के लिए मैंने इसे पकाया है यहाँ पर। अब हम इसके अंदर Mooli डालेंगे। तो ये जो कद्दूकस करी हुई Mooli है, ये सारी Mooli आप इसमें डाल दें। और अब Mooli को आपको अच्छे से ये जो लहसुन और हरी मिर्च है इसके अंदर मिला लेना है। फ्लेम को लो मीडियम ही रखना है आपको। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसके अंदर कुछ और मसाले डालेंगे। तो एक चौथाई छोटी चम्मच नमक डाल दें आप इसके अंदर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच ही डालेंगे इसमें धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच डाल देंगे इसमें अमचूर पाउडर, जिससे कि बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा इसमें, और एक चौथाई छोटी चम्मच ही डाल देंगे गरम मसाला। अब इन सारे मसालों को आप Mooli के अंदर अच्छे से मिला लें। फ्लेम आपको लो मीडियम रखनी है और लो मीडियम फ्लेम पर इसे आपको लगातार चलाते हुए एक से डेढ़ मिनट के लिए पका लेना है। इससे Mooli का कच्चापन भी दूर हो जाएगा और मसाले भी Mooli के साथ पक जाएंगे। तो देखिए मैंने इसे डेढ़ मिनट तक पका लिया है, बहुत ही प्यारा सा इसमें कलर आ गया है। अब आखिर में इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और अब मैंने यहाँ पर गैस को बंद कर दिया है। अब इस हरे धनिए को भी आप इसमें मिला दें। तो ये लीजिए दोस्तों, स्टफिंग एकदम रेडी हो गई है, बहुत ही डिलीशियस बनी है। अब इसे प्लेट में निकाल करके आप अच्छे से ठंडा कर लें। अब देखिए मैंने यहाँ पर परात में आटा गूंथ करके तैयार कर लिया है पराठे बनाने के लिए। ना तो ये आटा बहुत हार्ड है ना बहुत ही सॉफ्ट है, एकदम परफेक्ट है। जिस तरह से आप नॉर्मली रोटी बनाने के लिए आटा गूंथते हैं उसी तरीके से आपको इसे गूंथ करके तैयार करना है। बस गूंथते टाइम इसके अंदर थोड़ा सा आप ऑयल या घी डाल लें, यानी कि एक छोटा चम्मच डालना है। इससे आटा सॉफ्ट बना रहेगा और पराठे भी अच्छे बनेंगे। अब साइड में थोड़ा सा सूखा आटा डाल लेते हैं और अब इसकी हम लोई बनाते हैं। तो आपको लोई यहाँ पर थोड़ी बड़ी बनानी है, छोटी नहीं बनानी है, क्योंकि इसके अंदर हम स्टफिंग भरेंगे। तो अगर आप छोटी लोई बनाते हैं तो स्टफिंग बाहर निकल सकती है। तो पराठे के लिए हमेशा थोड़ी बड़ी ही लोई लें। तो ये देखिए मैंने इस तरह से लोई बना ली है, इसी तरीके से आपको भी बनानी है। अब क्या करेंगे, थोड़ा सा हम आटा डाल लेंगे सूखा यहाँ पर इसके नीचे। तो इसके ऊपर मैंने थोड़ा सूखा आटा डाल लिया है और अब हम लोई को यहाँ पर बेलेंगे। तो इस तरह से आप इसे आटा लगा लें दोनों तरफ लोई के। अब धीरे धीरे इसे आप बेल लें, रोटी की शेप में ही बेलना है आपको इससे पहले। तो इस तरीके से पहले मैं इसे बेल लेती हूँ। देखिए मैंने इसे अच्छे से यहाँ पर बेल लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर घी लगाएंगे। तो मैं थोड़ा सा इसके ऊपर घी लगा रही हूँ, लगभग एक छोटा चम्मच जितना आपको इस पर घी लगाना है, ज़्यादा नहीं लगाना है। अब घी को इसके ऊपर आप अच्छे से फैला लें इस तरीके से, जिस तरह से मैं कर रही हूँ। अब हम इसके बिल्कुल सेंटर में स्टफिंग को डालेंगे। तो स्टफिंग भी आपको ज़्यादा भर करके नहीं डालनी है, थोड़ी थोड़ी ही डालनी है। और इसके ऊपर हमने घी दोस्तों इसलिए लगाया ताकि जब हम इसको चिपकाएं, यानी कि पराठे को जब आप चारों तरफ से चिपकाते हैं तो ये खुलेगा नहीं और पराठा एकदम फूला फूला बनेगा।
तो अब इस तरीके से आपको फोल्ड करते हुए इसे चिपकाना है दबा दबा करके, ताकि ये खुले ना और स्टफिंग जो है वो बाहर ना निकले। तो इस तरीके से जिस तरह से मैं कर रही हूँ उस तरह से आप इसे चिपका लें। तो देखिए इस तरीके से ही आपको करना है। इसको गोल गोल घुमाते हुए जितने भी इसके साइड्स हैं उन सभी को आप अच्छे से दबा दबा करके चिपका दें। तो मैंने सारी साइड्स को अच्छे से बंद कर दिया है, आप देख सकते हैं ये कहीं से भी खुला हुआ नहीं है। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसके ऊपर फिर से आटा लगाएंगे। तो सबसे नीचे भी आटा लगा लें और इसके ऊपर भी आटा लगा लें, इससे बेलने में आसानी रहती है और जो ये पराठा है ये बेलन पे चिपकता नहीं है। अब आपको बिल्कुल हल्के हाथ से इसे बेलना है, ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है इसके ऊपर। अगर ज़्यादा प्रेशर दे करके आप इसे बेलते हैं तो स्टफिंग बाहर निकल जाएगी, पराठा फट जाएगा। तो इस तरह से धीरे धीरे इसे मैं बेल लूँगी। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से बेल लिया है, कहीं से भी स्टफिंग नहीं निकली है। तो अब इसे हम सेकते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर तवा गरम कर लिया है। अब इस गरम तवे पे आपको पराठा डाल देना है। तो इस तरीके से मैंने इसे डाल दिया है। अब लो मीडियम फ्लेम पर ही इसे आपको पकाना है। तो एक साइड से थोड़ा पकने दें पहले आप इसे। तो एक साइड से पक गया है, अब इसे हम पलट देते हैं। तो ये देखिए हल्का हल्का पक गया है, इतना ही पकाना है, ज़्यादा ना पकाएं। अब इसके ऊपर हम घी लगा देते हैं। तो थोड़ा सा मैंने इस पर घी डाला है और इस घी को चारों तरफ पराठे के अच्छे से फैला दें आप। तो इस तरह से मैं इसे लगा देती हूँ। तो घी लगाने के बाद अब पराठे को आप पलट दें। तो इस तरह से मैंने पलट दिया है। अब दूसरी साइड भी आप घी लगा दें। घी से पराठे बहुत ही अच्छे बनते हैं, चाहे वो कोई भी पराठा हो। ऑयल भी लगा सकते हैं आप इसके ऊपर, पर मैं रिकमेंड यही करूँगी, इससे क्या पराठा हेल्दी भी बनता है और टेस्टी भी बनता है। अब फिर से इसे हम पलट देते हैं, नीचे से भी सिक गया है। तो ये देखिए आप कितना बढ़िया लग रहा है, कितना बढ़िया कलर आया है, अच्छे से पक गया है। अब पलटे की सहायता से थोड़ा-थोड़ा साइड से हम दबाते हुए इसे इस तरह से पकाएंगे ताकि कॉर्नर से भी पक जाए। कई बार थोड़ा कच्चा रह जाता है साइड से, तो पलटे की सहायता से ऐसे करके फिर से हम पलट देंगे। तो ये देखिए आप दूसरी साइड से भी ये बहुत अच्छा पका है, बहुत ही बढ़िया लग रहा है। तो पराठा एकदम रेडी है दोस्तों, बस प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ये देखिए आप कितना बढ़िया बना है ये पराठा, एकदम फूला फूला बना है, आप खुद देख सकते हैं। तो सेम इसी तरीके से हम दूसरा पराठा भी यहाँ पर बना करके रेडी कर लेंगे। वही प्रोसेस करना है, थोड़ा सा घी लगाना है, घी को चारों तरफ स्प्रेड करना है, फिर बीच में इसके मसाला भरना है। बस ध्यान ये रखें कि घी अच्छे से लगा करके मसाले को ज़्यादा ना भरें, ज़्यादा भर देंगे तो भी ये खुल जाएगा और फूला फूला नहीं बनेगा पराठा। और अच्छे से चिपकाएं, चिपकाते टाइम भी इस बात का ध्यान रखना है कि पराठे को आपने अच्छे से दबाते हुए चिपकाया हो, वरना ये तब भी खुल जाएगा अगर अच्छे से नहीं चिपकाएंगे तो भी। तो इसे मैंने चिपका लिया है। अब बस इसके ऊपर और नीचे दोनों तरफ आप आटे को लगाएं, जो सूखा आटा है, और फिर धीरे-धीरे हल्के हाथ से इसे बेल लें। ज़्यादा प्रेशर ना देना है आपको, नहीं देना है मेरा मतलब। तो इस तरह से बेल लिया है। अब पराठे को हम सेक लेते हैं। तो एक साइड से जब सिक जाएगा तो इसे हम पलट देंगे और दूसरी साइड से भी इसे सेकेंगे और घी लगा लेंगे एक साइड पे पहले हम।
और अब इसे पलट देंगे और दूसरी साइड पे भी घी लगा लेंगे। तो बहुत ही इजी होता है पराठा बनाना और आप देख सकते हैं बहुत अच्छे बनते हैं इस तरीके से पराठे और अच्छे से सिकते भी हैं। तो इस तरीके से आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, मैं गारंटी से कह रही हूँ आपको बहुत पसंद आएंगे। स्टफिंग करके जब हम बनाते हैं तो पराठे ज़्यादा डिलीशियस बनते हैं। तो ये लीजिए दोस्तों, एकदम गर्मा गर्म और स्वादिष्ट मूली के पराठे बनकर के रेडी हो गए हैं। आप इन्हें ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएंगे। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Take care, bye bye.